नमस्कार फ्रेंड्स, हमर किचन यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपके लेकर आए हैं 36 गड़ी डिश ये देखिए फ्रेंड्स, ये मूली है और भाटा और ये उड़त दाल की बड़ी है आज हमें इससे 36 गड़ी स्टाइल में बनाएंगे आए फ्रेंड्स देख लेते हैं इसमें डालने वाली समागरी आए फ्रेंड्स हम मूली, बड़ी और भाटे की सबजी में जो समागरी डालेंगे उसे एक बार देख लेते हैं ये तीन बड़े साइस की टेमाटर है जिसे हमने ग्रैंडर में पीस लिया है और एक ये प्याज है इसे हमने बारी काट लिया है ये दो चमच मिर्च पॉडर है और ये एक चमच हल्दी पॉडर है और ये धनिया पॉडर है दो चमच जीरा है एक चमच और स्वादनुसर नमक है और ये लैसुन और अधरा का पेश्ट है चलिए फ्रेंड्स अब हम गैस क की ओर चलते हैं और सबजी बनाना स्टार्ट करते हैं अब हम इसमें डाल लेते हैं दो टेवल इस्पून तेल डाल लेते हैं और इसे हम थोड़ा गरम करते हैं हमारा गरम हो गया है हम इसमें बड़ी को प्राइ कर लेते हैं हम एका गोल्डन बाम करके निकाल लेंगे इसे बड़ी हमारा प्राई हो गया है अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेते हैं अब हम इसमें डाल लेते हैं जीरा क्यार इसे गोल्डन बाम हो गया है अब हम इसमें मूली डाल लेते हैं जीसे हमने काच कर रखा था इसमें मूली हमारा थोड़ा प्राई हो गया है अब हम इसमें बड़ी डाल लेते हैं बड़ी डालके इसे थोड़ी देर और प्राई हो गया है इसे हम पांच नट ढखतर पकने देते हैं आए फ्राइंस देख लेते हैं मूली और भाटा थोड़ा फ्राई हुआ है कि नहीं देखिए फ्राइंस फ्राई हो गया है अब हम इसमें डाल लेते हैं भाटा जिसे हमने काट कर रखा था इसे अच्छी तरह हम मिश्च कर लेते हैं तो आपने हम इसमें स्वादन सर नमक डाल लेते हैं इसे हम पांच मिट और फ्राई होने देते हैं ढ़क कर आए फ्राइंस देख लेते हैं सब्जी नमारी भूंतु जार तुकर होते हैं यह देखे फ्रैंड्स सब्जी अच्छी तरह से भूंज गया है अब हम इसमें डाल लेते हैं यह अध्रक लैसमें का पेस्ट डाल लेते हैं हल्डी पॉडर यह मिर्च पॉडर और यह महनिय पॉडर साथ में हम टमाटर का पेस्ट भी डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम मसाले को थोड़ी देर भूनने के लिए छोड़ देते हैं अच्छी तरह से भून गया है और इसमें डाल लेते हैं आधा ग्लास पाने डाल लेते हैं इसमें और इसे इसमें हम धनिया की पत्ती भी डाल लेते हैं इसे मिक्स करके हम थोड़ी देर पकने देते हैं आईए फ्रेंट्स देख लेते हैं सब्जी हमारी तयार हुई लेकिनी बनकर यह देखे फ्रेंट्स सब्जी हमारी पक चुकी है चलिए फ्रेंट्स अब हम इसे सर्व कर लेते हैं देखे फ्रेंट्स हमारी 36 गड़ी डिश बनकर विल्कुल तयार है अगर आपको हमारी यह रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूले और कमेंट में हमें जरूर बताइए कि आपको यह मूली भंटर और बड़ी की रेस्पी कैसी लगी धन्यवाद